Hello everyone, question number 6 का हाफ पार्ट हमने सॉल्व कर लिया था, हाफ पार्ट रह गया था। चलिए करते हैं। Rearrange suitably and find the sum of sum in each of the following. इसके कुछ क्वेश्चंस आपने पिछले वाले वीडियो में देख रखे हैं, तो बस सेम ऐसे ही करना है। यहाँ पे भी हम रीअरेंज कर लेंगे, सेम डिनोमिनेटर वाले को एक ब्रैकेट में कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर अपॉन थर्टीन, अच्छा एक और भी है यहाँ, four upon thirteen minus eight upon thirteen और प्लस का नाइन अपॉन थर्टीन, इनको एक साथ कर लीजिए और बच गया क्या हमारा, ये बच गया तो माइनस का फाइव अपॉन एट हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे माइनस कर लेते हैं। नाइन में से एट माइनस करोगे वन बचेगा और प्लस फोर यानी कि फाइव अपॉन थर्टीन हो गया यहाँ पे, और इधर हो गया माइनस फाइव अपॉन एट हो गया। अब एट और थर्टीन का एलसीएम क्या हो जाएगा, I think one hundred four हो जाएगा। चलिए यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो फाइव अपॉन थर्टीन को मल्टीप्लाई कर दीजिए, किससे करेंगे, एट से, एट अपॉन एट और यहाँ हो जाएगा माइनस फाइव अपॉन एट को मल्टीप्लाई कर दीजिए थर्टीन अपॉन थर्टीन से, तो ये हो जाएगा हमारा फोर्टी अपॉन में one hundred four, one hundred four ही होता है ना, एट थ्री चा ट्वेंटी फोर का फोर और eight one, yes one hundred four होता है। यहाँ पे हो जाएगा माइनस में फिफ-, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव और अपॉन में वन हंड्रेड फोर। अब सिंपल माइनस कर देंगे, forty minus sixty five upon में वन हंड्रेड फोर, माइनस कीजिए इसको, आंसर हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव अपॉन में वन जीरो फोर। क्लियर। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे भी देख लेते हैं सेम डिनोमिनेटर वाले ये दो हैं हमारे पास, तो माइनस फोर अपॉन फाइव और प्लस टू अपॉन फाइव कर लेंगे एक साथ, और इधर हो जाएगा प्लस में two upon three plus one upon three. ठीक है, चलिए ये क्या हो गया, माइनस फोर में से टू माइनस कर दीजिए तो बचेगा माइनस का टू अपॉन फाइव और इधर क्या बचेगा two plus one three upon three हो जाएगा, ये तो कैंसिल ही हो जाएगा थ्री अपॉन थ्री, तो मतलब कि वन अपॉन में वन हो गया। तो फाइव और वन का एलसीएम क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, माइनस टू अपॉन फाइव यहाँ लिखेंगे और प्लस इधर हो जाएगा आपका one upon one into five upon five. ठीक है, डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ पे हो गया माइनस टू अपॉन फाइव और प्लस फाइव अपॉन फाइव। अब क्या हो जाएगा ये minus two plus five upon में फाइव, यानी कि आंसर आपका हो गया थ्री अपॉन फाइव। क्लियर। चलिए लास्ट क्वेश्चन है सिक्स्थ क्वेश्चन का, और ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का भी। ठीक है, Exercise two point sorry one point two का। चलिए ये देखते हैं क्या है इसमें। यहाँ पे ये और ये सेम है, फिर ये और ये सेम है, बाकी डिफरेंट है। तो सबसे पहले हम टू प्लस सेवन और नाइन प्लस सेवन को कर लेते हैं। Two plus seven plus nine, sorry two upon seven plus nine upon seven, ये एक ब्रैकेट में कर लीजिए। फिर हम कर लेते हैं इसे फाइव अपॉन में ट्वेल्व और प्लस सेवन अपॉन में ट्वेल्व, बचा क्या हमारे पास, प्लस का one upon eight minus five upon sixteen बचा। ठीक है, चलिए इसको भी एक साथ कर लेते हैं। अब हम तीनों को अलग अलग सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे तो हमारा सिंपल हो जाएगा nine plus two eleven upon में सेवन, और इधर क्या हो गया, इधर हो गया ट्वेल्व अपॉन में ट्वेल्व, यानी कि ये फिर कैंसिल हो जाएगा, वन अपॉन वन हो जाएगा। और प्लस इधर कर लेते हैं हम सिक्सटीन और एट का न्यूम एलसीएम क्या हो जाएगा, I think sixteen ही होगा। तो चलिए one upon eight into two upon two कर लेते हैं, माइनस में फाइव अपॉन सिक्सटीन कर लेते हैं। अब इधर क्या हो गया, एलेवन अपॉन सेवन। अच्छा यहाँ देख लीजिए सेवन और वन का डिनोमिनेटर एलसीएम सेवन होगा। तो चलिए साथ के साथ यहाँ भी कर लेते हैं हम one upon one into seven upon seven, इसको एक ब्रैकेट में रख लेते हैं। और इधर क्या हो गया हमारे पास टू अपॉन सिक्सटीन और माइनस फाइव अपॉन सिक्सटीन। चलिए ये तो सेम हो गया। अब इधर क्या हो गया, इधर भी डिनोमिनेटर सेम हो गया, एलेवन अपॉन सेवन और प्लस सेवन अपॉन सेवन। ठीक है, चलिए अब इधर हो गया हमारे पास फाइव में से फाइव में से टू माइनस करोगे तो बचेगा माइनस का थ्री अपॉन में सिक्सटीन। ठीक है, और यहाँ क्या बचा, एलेवन प्लस सेवन हो जाएगा एटीन, एटीन अपॉन में seven, eighteen upon seven plus minus minus three upon sixteen. चलिए अभी हमें एक बार और एलसीएम निकालना होगा, तो इसका एलसीएम हो जाएगा सेवन सिक्स चा मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें, I think one hundred twelve होता है, पर एक बार चेक कर लूँ मैं। सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करते हैं सेवन से, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू का टू, सेवन वन जा सेवन एंड फोर एलेवन। ठीक है, वन हंड्रेड ट्वेल्व यही मैंने बोला था। तो हो जाएगा एटीन अपॉन में सेवन को मल्टीप्लाई कर देंगे हम किससे, सिक्सटीन अपॉन में सिक्सटीन, और इधर हो जाएगा थ्री अपॉन सिक्सटीन को मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन अपॉन सेवन से। ठीक है, चलिए बहुत टफ हो रहा है लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा तो करना पड़ेगा। अब ऊपर में सिक्सटीन और एटीन को मल्टीप्लाई करना है, चलिए सिक्सटीन और एटीन को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ये हो जाएगा एट ट्वेल्व और यहाँ हो जाएगा सिक्स और वन यानी कि एट और एट एंड टू। ये हो गया हमारा टू एटी एट अपॉन में हो गया वन हंड्रेड ट्वेल्व और इधर हो जाएगा फोर्टी टू अपॉन में वन हंड्रेड ट्वेल्व। अब क्या करना है, टू एटी एट में से फोर्टी टू माइनस कर लेते हैं यहीं पे, तो एट माइनस टू सिक्स बच गया, एट माइनस फोर फोर बच गया और टू बच गया। ठीक है, बहुत बड़ा आंसर आया है। हम्म, कुछ गलती तो नहीं हुई ना? ये गलती हुई, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन होगा, ये मैंने कैसे लिख दिया ट्वेंटी वन, यहाँ पे ट्वेंटी वन माइनस करेंगे तो एट, चलिए यहीं कर लेते हैं, एट में से वन गया सेवन और एट में से टू गया तो सिक्स बच गया और फिर टू का टू अपॉन में वन हंड्रेड ट्वेल्व। ये है आपका फाइनल आंसर। क्लियर? चलिए आज हमने एक्सरसाइज 1.2 के सारे सम्स सॉल्व कर लिए, यानी एक्सरसाइज 1.2 आपका कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू।